अपनी पढ़ाई की स्पीड को पाँच गुना कैसे बढ़ाएँ, या ऐसे कहें कि अपनी प्रोडक्टिविटी को पाँच गुना कैसे बढ़ा सकते हैं। एग्ज़ाम जैसे जैसे पास आता है हमारे दिमाग में यही चलता है कि जो भी हम कंटेंट पढ़ रहे हैं वो हमेशा के लिए याद रहे और हम कम टाइम में ज़्यादा आउटपुट जनरेट करें। मैं भी जब NEET का एस्पिरेंट था तो मेरे भी मन में यही ख्याल आते थे कि जो मैं पढ़ूँ उसे लंबे समय तक रिटेन करूँ और मैं अपनी स्पीड को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर दूँ ताकि मैं सारे कोर्स को, सारे सिलेबस को बहुत ही जल्दी ख़त्म कर पाऊँ। अगर आपके मन में ऐसे क्वेरी हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बट वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं एक चीज़ बहुत स्ट्रांगली बताना चाहता हूँ कि अनअकैडमी के ऊपर एक बेहतरीन ऑफ़र है जो इसी मंथ में है, और जिसमें छः महीने का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें आपको एडिशनल टू मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। मतलब आप पैसा छः महीने का दे रहे हैं बट आपको सब्सक्रिप्शन मिल रहा है आठ महीने का। तो ये बहुत ही बेहतरीन ऑफ़र है, इसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। कोड में DRSKSINGH लगाना चाहिए ताकि आपको मैं मेंटरशिप ग्रुप में ऐड कर सकूं, आ, आप मेरे मेंटरशिप से ऐड हो पाएँ और DRSKSINGH के मेंटरशिप में रहेंगे तो आप डॉक्टर बनेंगे, इसमें कोई भी शक नहीं है। सो, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करने का आज मैं चार ऐसा तरीका भी शेयर करने वाला हूँ जो मैंने खुद अपने ऊपर इस्तेमाल किया है and I secure rank 52 in NEET. So four major तरीके हो सकते हैं। The first is a plan, which is called plan. Second is called action, उस पर आपको काम करना। Then third is called analysis and fourth is called result. तो इन चार चीज़ों पे आपको काम करना पड़ेगा। The first is the plan. आपके पास एक दिन का प्लान होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है कि अगर आपका एक दिन का ही प्लान है तो आपका पूरा मंथ का प्लानर नहीं है या पूरे तीन महीने का प्लानर नहीं है, ऐसा नहीं है। देखिए क्या होता है कि गोल तो बड़ा होना चाहिए बट उस गोल को अचीव करने के लिए एक छोटे-छोटे माइक्रो गोल को बना के आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि गोल आपका बड़ा है, NEET में सिलेक्शन लेना है, सेवन हंड्रेड प्लस स्कोर करना है, it's really tough, but उस लेवल तक पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक छोटे-छोटे नैनो चीज़ों से गुजरना पड़ेगा। तो first of all you have a better plan और प्लान फॉर द डे। ऐसा नहीं कि आप पूरा महीने का बना लें कि छः बजे उठना है, है ना, फिर सात बजे ये पढ़ना है, आठ बजे ये पढ़ना है, ये प्रैक्टिकली फिजिबल नहीं है। किसी दिन अगर आप नहीं उठ पाए या किसी दिन तबीयत ख़राब हो जाए या कहीं जाना पड़े तो आप अंदर ही अंदर रिग्रेस, रिग्रेट फील करेंगे और अच्छा महसूस नहीं करेंगे। तो बेहतर है कि आज डे प्लानर बनाएं, उस पर बहुत ही स्टिक रहें और बिना उस प्लान को एग्जीक्यूट किए बिना आपको सोना नहीं है।
The first of all make a plan, the day planner, और उसके बाद आपको एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूट कैसे करेंगे आप? तो एग्जीक्यूट का मतलब है कि आप उसको प्रॉपरली फॉलो करना है, चाहे दुनिया इधर की उधर क्यों ना हो जाए, आपको प्रॉपरली उस प्लान के ऊपर स्टिक रहना है और पूरा मतलब एक सच्ची श्रद्धा के साथ और सच्चे लगन के साथ उस प्लान को कंप्लीट करना है। ऐसा समझिए कि अगर उस, अगर आप उस प्लान को नहीं कर पाएंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, वो ऐसे भी नहीं होने वाला है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही टफ है और उस टफ कंपटीशन में अगर आप एक एक दिन का प्लान मिस कर देते हैं तो अल्टीमेटली आप अपने गोल से मिस कर रहे हैं। तो आप जो भी प्लान बना रहे हैं उसको एग्जीक्यूट करना सीखिए, ट्राई करिए। हो सकता है वो हंड्रेड परसेंट ना हो तो एटलीस्ट नाइन्टी परसेंट हो जाए, ठीक है। ऐसा नहीं फिफ्टी परसेंट करके छोड़ दे, नाइन्टी परसेंट करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, नाइन्टी परसेंट आपको करना ही है। तो एक तो ये कर सकते हैं आप। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है the analysis. At the end of day आपने एक प्लान बनाया कि मुझे फिजिक्स का ये चैप्टर करना है, केमिस्ट्री का ये वाला चैप्टर करना है, बायो का ये वाला चैप्टर करना है। उस प्लान पे आपने एग्जीक्यूट किया, यानी उसको काम किया उसके ऊपर। Third step, at the end of day you have to analysis कि जो मैंने प्लान बनाया था, जो मैंने उसके ऊपर काम किया, एग्जीक्यूट किया, वो एनालिसिस करके आपको पता चलेगा कि मैंने उसमें कितनी परसेंट एक्यूरेसी डेवलप की है। आई मीन, जैसे मान लीजिए कि मैंने uh, आज बायो में ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ का प्लान बनाया, मैंने human health and disease NCERT से दो बार पढ़ा, मैं नोट शेयर करता हूँ टेलीग्राम के ऊपर। हाँ, बाय द वे मेरे टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। और नवंबर से हम लोग नोट्स शेयर करने वाले हैं, बेहतरीन नोट्स, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बहुत सारे लोग पैसे लेते हैं बट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मिल जाएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, जरूर ज्वाइन हो जाएगा। तो आपने नोट से पढ़ा, उसके एमसीक्यू रिलेटेड एमसीक्यू लगा लिए। The third step is analyse, analysis. Analysis is what कि अगर आपने उस सब सब्जेक्ट को करा, का, मतलब चैप्टर को करा है तो आपकी उसमें कितनी परसेंट एक्यूरेसी है। अगर कोई व्यक्ति आपसे उससे रिलेटेड प्रश्न पूछता है तो आपको आता है या नहीं आता है, या उसको कहना पड़ेगा नहीं भैया हमको थोड़ा सा समय दे दीजिए, हमको रिवीजन करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। And fourth is result. Result आप नहीं कर सकते हैं। रिजल्ट कब आएगा? जब इस पूरे प्लान को अपने डे टू डे हर दिन में शामिल करेंगे, तब एक महीने बाद रिजल्ट आएगा। जब आप मॉक टेस्ट देंगे, पीवाईक्यू करेंगे, तरह तरह के अच्छे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, तब आपको रिजल्ट नजर आएगा। So this is a four pillar to increase your productivity approx fifty to sixty time. और इसे अपना के देखिए, भले ही सुनने में बड़ा ही सिंपल है बट इसे अगर आप अपनाएंगे तो मेरा दावा है कि आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। चैनल में नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को Subscribe करिएगा। Thank you so much.